नमस्कार दोस्तों, PCs Guruji में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जो टॉपिक कवर करेंगे वो है SCIENCE का हम टॉपिक जो कवर कर रहे हैं उसमें ORGANIZATION OF HUMAN BODY का जो टॉपिक है आज हम कवर करेंगे। दोस्तों, SCIENCE बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं आपको दोबारा रिपीट कर देता हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स मेरे हैं, SCIENCE बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, खासकर BIOLOGY का टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। PCS प्री में मान के चलिए कि 20 से 25 क्वेश्चन आपको BIOLOGY के आएंगे और 20 से 25 क्वेश्चन को अगर आपने ठीक से राइट कर लिया तो जैसे कि आपको पता है कि करंट इस बार आपका नेगेटिव मार्किंग भी आ रही है, तो नेगेटिव मार्किंग के आने से जो कट ऑफ होता है वो काफ़ी कम हो जाता है। मान के चलिए कि 50% से ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मान लेते हैं। उसमें अगर आपने ये पच-, 20 से 25 क्वेश्चन जो ये BIOLOGY की है उनको सही कर लिया तो एक चांस बन जाएगा कि आप इसको बहुत ईजिली, बहुत ईजिली क्वालिफाई कर लें। जो लोग क्वालिफाई करते हैं PCS प्री, जो रेगुलरली PCS प्री क्वालिफाई करते हैं, आप उनसे अगर बात करेंगे तो ये बताएंगे कि कुछ पोर्शन, जो कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो जि-, अगर जिनको पढ़ा जाए तो उनमें कम मेहनत करके ज़्यादा स्कोर किया जा सकता है। उसी में आपका ये जो, आ, जो, जो पॉलिटी है या आपका SCIENCE है, ये दोनों चीज़ें उसके अंदर आती हैं। तो अभी अगर SCIENCE की बात करें तो ये जो टॉपिक कवर करा रहे हैं जो आपको ORGANIZATION OF HUMAN BODY, इससे मान के चलिए कि आपको एक क्वेश्चन या बहुत से दो क्वेश्चन आपको आएंगे। वैसे मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा ये क्या चीज़ होती है, पूरा आपको थ्योरी समझाई जाएगी और मैं साथ में ये भी बताऊंगा कि आपको कि कौन सा क्वेश्चन ये लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, समझाएंगे पूरा चीज़, पूरा कोर्स करवाएंगे और साथ में ये भी समझाऊंगा कि कौन, बताऊंगा कि कौन सा क्वेश्चन ये लोग पूछ सकते हैं, पूछा गया है। ठीक है, खैर, अ, जो दोस्त लोग कोर्स करना चाहते हैं, ये 6 मंथ्स का ONLINE कोर्स चल रहा है दोस्तों, अ, ये UP PCS प्री के बारे में लिए, जिसमें हम आपको पूरा जीएस प्रोवाइड करते हैं ONLINE कोर्सेज के। अगर कोई कोर्स करना चाहता है तो हमें eight three one seven zero four zero one five two पे कॉल करके या व्हाट्सएप करके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकता है और इस कोर्स के बारे में हमसे डिस्कस कर सकता है। खैर दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, ORGANIZATION OF HUMAN BODY। दोस्तों, देहा गुहा, गुहा यानी बॉडी कैविटी, कैविटी शब्द जो होता है इंग्लिश अगर बात करें, कैविटी क्या होता है? <clears throat> हमने सुना होगा नाम कैविटी, दांत में कैविटी हो गई, मतलब दांत में छेद हो गया, तो इसे कहते हैं, अ, बहुत ही प्योर भाषा में कहते हैं देह, देह गुहा। देह मीन्स बॉडी, गुहा मीन्स कैविटी। पूरी जो बॉडी के अंदर जो कैविटी होती है, छेद होता है, उसको हम देह गुहा कहते हैं। ठीक है, हमारे शरीर में कई अंगों में छोटे-छोटे गुहा हैं, मतलब छेद हैं, सॉकेट, जिसे सॉकेट कह सकते हैं ना, सॉकेट होता है। हमारे शरीर में कई अंगों में छोटे-छोटे गुहा होती हैं, जैसे कि नासिका की नसा गुहा, जिसे हम नेसल कैविटीज़ कहते हैं, मुख गुहा जिसे ओरल कैविटी कहते हैं, कपाल गुहा क्रैनियल कैविटी कहते हैं। ठीक है, जैसे कि हम ऊपर फोटो में देखेंगे भी कि गुहा का मतलब क्या है।
ये देखिए दोस्तों, ये आपका क्रैनियल कैविटी ऊपर सर पे है, ये जो लाइन जा रही है आपकी ये वर्टेब्रल कैविटी है, ठीक है। और ये जो शरीर, जो इतना बड़ा जो आपका पोर्शन होता है शरीर, जिसके अंदर आपके लंग्स होता है, स्टोमक होता है और बाकी किडनी विडनी सब होती है, तो इसको हम अब बताएंगे क्या आप बोलते हैं, ये जैसे एब्डोमिनल कैविटी यहाँ पर है, पेल्विक कैविटी है, ठीक है। ये पूरा हमारे एक देह गुहा के अंदर आपको मिलता है इसके अंदर, इसे कहते हैं गुहा में छेद। और सारी जो हमारे बॉडी ऑर्गन्स हैं वो इसी के अंदर, मतलब सारे जो हमारे बॉडी ऑर्गन्स हैं इस गुहा के अंदर ही मतलब फिट हैं, फिट कह सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन कौन सा बनता है, नीचे पढ़ते हैं। मानव शरीर का सबसे बड़ी गुहा, सबसे बड़ी गुहा कौन सी है हमारे जो बॉडी के अंदर, जो जहाँ पे लंग्स है, किडनी है, हार्ट है, ठीक है। मानव शरीर की सबसे बड़ी गुहा सिलोम या स्प्लैनिश कैविटी कहते हैं। स्प्लैनिशिक कैविटी होती है, सिलोम कहती है, उसको हम कहते हैं मानव शरीर की सबसे बड़ी गुहा। ये देखिए, अब आपको फिर से दिखाते हैं फोटो। ये जो पूरा पोर्शन है आपका जो देख रहे हैं, ठीक है, इस पूरा पोर्शन है, ये आपका सिलोम या स्प्लैनिशिक जो कैविटी है उसे कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पूछा भी गया है, इनफैक्ट दो तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला पूछा जाएगा कि मानव शरीर की सबसे बड़ी गुहा कौन सी है, तो आराम से सिलोम या स्प्लैनिशिक कैविटी कह सकते हैं। एक थोड़ा सा और आपको आ, इसको एक्सप्लेन करना पड़ जाए कि मस्तिष्क यानी ब्रेन, ठीक है, जिसके और मेरु रज्जु जैसे स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड हड्डी, रीढ़ की हड्डी से कहते हैं, स्पाइनल कॉर्ड, मेरु रज्जु को छोड़कर शरीर के अधिकांश अंग स्प्लैनिशिक कैविटी यानी आपका जो सिलोम या स्प्लैनिशिक कैविटी जो होती है उसके अंदर स्थित होता है, ठीक है। दो तरह क्वेश्चन आएंगे आपके, पूछ लिया सबसे बड़ा गुहा कौन सी है, तो वह है सिलोम। और अगर दो चीज़ें जैसे कि मस्तिष्क यानी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को छोड़कर जो सारे पार्ट हैं कहाँ फिट हैं, वो भी सिलोम में या स्प्लैनिशिक कैविटी में है। मस्तिष्क कहाँ पे फिट है, वो है क्रैनियल कैविटी, दिखाते हैं आपको क्रैनियल कैविटी, ये है, इसे कहते हैं क्रैनियल कैविटी, ठीक है। और जो आपका ये रीढ़ की हड्डी है, ये मेरु रज्जु कहते हैं इसे, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड, ये वर्टेब्रल कैविटी होता है, ठीक है, इसके अंदर वर्टेब्रल कैविटी है, ठीक है। तो क्वेश्चन हमें कौन सी चीज़ रटनी है, हमें याद करने वाली चीज़ें दो चीज़ें हैं, वो है सिलोम या स्प्लैनिशिक कैविटी, ठीक है, और मस्तिष्क या मेरुरज्जु या स्पाइनल कॉर्ड को छोड़कर शरीर के अधिकांश अंग स्प्लैनिशिक कैविटी के अंदर स्थित होते हैं। ये दो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। चलिए आगे चलते हैं, एनिमल टिश्यूज़ के बारे में पढ़ते हैं। दोस्तों सेल्स तो आपको पता ही है कि सेल्स क्या होते हैं, आपने बचपन में पढ़ा ही होगा। सेल्स जब सेल्स जब मिल जाके एक काम करते हैं, जैसे tissues are two groups of specialised cells that work together for a particular function. मतलब जब सेल्स होते हैं, जब मिल के एक काम करेंगे तो टिश्यूज़ कहलाते हैं। अब अब स्पेसिफिक फंक्शन मतलब कि हर टिश्यू का अपना एक काम होता है, ठीक है, हर सेल का अपना काम है। मतलब कि दस दस वैसे बहुत मोटे बात कर रहा हूँ, छोटा बोल रहा हूँ, एक करोड़ या दस करोड़ सेल्स मिलके आपके हार्ट बनाते हैं, वो उनका काम है हार्ट का फंक्शन करना। कुछ सेल्स मिलके टिश्यू बनाते हैं जो काम करता है किडनी का, ठीक है। तो सेल ही सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है और वो सब मिलके टिश्यू बनाते हैं और टिश्यूज़ ही अलग अलग बॉडी का फंक्शन का काम करता है। तो टिश्यूज़ क्या है? Tissues are groups of specialised cell that work together for a particular function. एक विशेष फंक्शन के साथ मिलकर काम करने वाले विशेष सेल के समूह होते हैं, सेल के समूह होते हैं, टिश्यूज, ठीक है। सेलों के समूह होते हैं जो एक पर्टिकुलर काम करते हैं, जो कुछ खास काम करते हैं, जिनको, जिसके लिए वो बने हैं, ठीक है। जिसे हम हिंदी में कहते हैं ऊतक। ऊतक मीन टिश्यूज। क्वेश्चन पूछा गया कि टिश्यूज का शब्द का पह, सबसे पहला प्रयोग, मतलब टिश्यू शब्द जो है वो किसने सबसे पहले इस्तेमाल किया था, तो वो था बीचट। बीचट ने कहा था, ये है बीचट साहब, इन्होंने सबसे पहले शब्द टिश्यूज वर्ड इस्तेमाल किया था। टिश्यूज होते हैं group of cells, group of specialised cells that work together, ठीक है। ऊतक, ऊतक इसका हिंदी ट्रांसलेशन है। ऊतक <laughs> बीचट साहब ने ऊतक शब्द नहीं इस्तेमाल किया था, इस्तेमाल किया था टिश्यूज। ऊतक हमारे देश में जब देश आज़ाद हुआ तो एक कमेटी बैठी थी, उन्होंने कहा था कि जितने भी इंग्लिश के शब्द हैं उनको हिंदी में ट्रांसलेशन उनका होना चाहिए। तो उस कमेटी ने जितने भी साइंटिफिक और टेक्निकल शब्द हैं उनको हिंदी में ट्रांसलेट किया और इसमें ये टिश्यूज़ के लिए ऊतक का शब्द कहा जाता है। तो जो बीचर साहब ने जो शब्द इस्तेमाल किया था उसे टिश्यूज़ कहते हैं, ठीक है। ऊतकों का अध्ययन, स्टडी को औतिकी कहते हैं, हिस्टोलॉजी। अब ये इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन में पूछ लिया जाएगा, चार चीज़ें पूछ लेंगे कि इसकी स्टडी को क्या कहा जाता है, इसकी स्टडी को क्या कहा जाता है। तो जैसे कि है कि ऊतकों की स्टडी को, स्टडी ऑफ टिश्यूज़ को हिस्टोलॉजी कहा जाता है, जिसे हिंदी में औतिकी कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आया भी है, ठीक है। फोर टाइप्स ऑफ टिश्यूज। अब टिश्यूज जैसे कि मैंने बताया था कि सेल से बनते हैं और सबका अपना एक पर्टिकुलर काम होता है। उसके बाद अब हम आप पढ़ेंगे कि उनका मोटा मोटा हमें चार टाइप्स में डिवाइड कर दिया है। फोर टाइप्स ऑफ टिश्यूज हैं हमें, जिसे हम कहते हैं हिंदी में पढ़ते हैं उपकला ऊतक, एपिथेलियल। एपिथेलियल मीन्स जो बॉडी के ऊपर कवर करता है, जिसे पढ़ेंगे इसका एक्सप्लेनेशन देंगे, एपिथेलियल कवरिंग उपकला ऊतक। फिर है संयोजिक ऊतक, इसका मतलब है सपोर्ट, कनेक्टिव, पेशी ऊतक, मसल मूवमेंट, ठीक है, तंत्रिका ऊतक, नर्वस कंट्रोल, ठीक है। तो चार तरह के हैं, एपिथेलियल जो कवर करता है, कनेक्टिंग जो आपस में सबको कनेक्ट करता है, मसल मूवमेंट जो मूवमेंट कराता है मसल्स में, और नर्वस सिस्टम जो है वो कंट्रोल करता है, ठीक है। ये चार तरह के टिश्यूज है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट है इनका, इसको हम पढ़ने की कोशिश करते हैं।
हम पढ़ते हैं उपकला ऊतक यानी एपिथेलियल टिश्यूज़ के बारे में। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एपिथेलियल के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा, एपिथेलियल और कनेक्टिव टिश्यूज़, इसके क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। क्या है पढ़ते हैं, इनमें कोशिकाएं एक पतले आवरण की चादर के रूप में होती हैं जो शरीर की बाहरी सतह को ढकने का कार्य करती है। दोस्तों पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद समझाता हूँ आपको। शरीर के विभिन्न ग्रंथियां, ग्लैंड्स भी इसी ऊतक से बनती हैं, ठीक है। दोस्तों जैसे कि हमारा हार्ट हो गया, हमारी जो बॉडी है, हमारी बॉडी के ऊपर क्या है, स्किन है, ठीक है। अगर हम और गहराई में जाएंगे तो देखेंगे कि जितने भी हमारे ऑर्गन्स हैं, चाहे हार्ट हो, चाहे किडनी हो, लंग्स हो, जीभ हो, हमारी टंग है, या कुछ भी है हमारा शरीर का, उसके ऊपर एक तरह का एक टिश्यू का कवरिंग है, उसको कवर कर रखा है, ठीक है। वो उस टिश्यू को एपिथेलियल यानी कि उपकला ऊतक कहते हैं, ठीक है। एक हर चीज़ पे हमारे सभी बॉडी पर एक कवर है, जैसे किताब के ऊपर कवर होता है ना, बॉडी के ऊपर कवर, उसी तरह से हमारी बॉडी के ऊपर एक कवर है, उसे हम एपिथेलियल टिश्यू कहते हैं, ठीक है। इंग्लिश में पढ़ते हैं, epithelial tissues are thin tissues that cover all the exposed surface of the body. Expose surface, they form the external skin, the inner lining of the mouth, digestive tract, secretory glands, the lining of the hollow part of every organ such as heart, lungs, eyes and ear, ठीक है। सारी बाहरी कवरिंग जिसपे कवर हो जाए, जिससे कि उसकी सुरक्षा की जाए, उसको बोलते हैं एपिथेलियल टिश्यू। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा इसको, जो कवर करे सब कुछ, ठीक है। Epithelial tissue, epithelial tissues has a number of functions which include protection against abrasion, ठीक है, radiation damage, chemical stress and invasion by pathogens. क्या काम है? सीधी सी बात है, सुरक्षा करता है। सुरक्षा कैसे करता है? कोई बैक्टीरिया ना उस पर अटैक कर दे, ठीक है, कोई केमिकल रिएक्शन उसके ऊपर ना हो जाए, कोई रेडिएशन से ना उसको दिक्कत हो जाए, तो उसका काम है खाली प्रोटेक्शन करना, ठीक है। कवर है बॉडी, किताब का कवर क्या करता है कि वो किताब को फटने नहीं देता है किसी तरह से, उसका प्रोटेक्शन करता है। उसी तरह से एपिथेलियल टिश्यू यानी उपकला टिश्यू ऊतक हमारी बॉडी को कवर करता है, उसको प्रोटेक्शन देता है। इंपॉर्टेंट है, इसका कम से कम मतलब समझ लीजिएगा। कभी क्वेश्चन पूछा जाए, किसी भी तरह से पूछा जाएगा तो उसको आप लिख सको, आप या बता सको। उपकला ऊतक के कई कारण हैं जिसमें रोगाणु द्वारा घर्षण, विकिरण क्षति, रासायनिक तनाव और आक्रमण के प्रति संरक्षण शामिल है, ठीक है। ठोस अंग जैसे कि जीभ, गुदा, लीवर यानी यकृत या तिल्ली आदि के बाहरी सतह पर भी पाए जाते हैं। अब इंपॉर्टेंट है, ये टिश्यू के सेल कोलेजन प्रोटीन से बनते हैं। कोलेजन, कोलेजन एक प्रोटीन होता है जिससे ये एपिथेलियल टिश्यू बनता है। बड़ा इंपॉर्टेंट है, कहीं पूछ लिया जाए कि एपिथेलियल टिश्यूज किससे बनते हैं, तो बनता है कोलेजन टिश्यू से बनता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। ये हम थोड़ा फोटो देखते हैं इसकी। ये मान लीजिए हमारी बॉडी की स्किन है, ऊपर आप बाल देख रहे हैं ये, ठीक है। ऊपर वाली स्किन को हम बोलते हैं एपिडर्मिस। कभी कभी पूछ लेते हैं कि वर्गीकरण पूछ लेते हैं कि इस क्लासिफिकेशन ऑफ स्किन बता दीजिए, तो मोटा मोटा बता देता हूँ, वैसे ये बाद में कवर करेंगे। सबसे ऊपर वाले को हम एपिडर्मिस कहते हैं, बीच वाले को डर्मिस कहते हैं, नीचे वाले को हाइपोडर्मिस कहते हैं, ठीक है। तो कोलेजन से ये सब बनते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपका ये कोलेजन जो है, अब जो असल में कोलेजन के बारे में बता रहे हैं यहाँ पे हम, ये कोलेजन प्रोटीन है यहाँ पे, जिससे हमारा एपिथेलियल टिश्यूज बनता है ये, ठीक है। कोलेजन यहाँ पे आपको बता रहा है। कोलेजन, कोलेजन प्रोटीन क्या करता है? कोलेजन प्रोटीन आपका एपिथेलियल टिश्यूज को बनाने में काम करता है, हेल्प करता है। चलिए, अब मान लीजिए कि आपको जब चोट लगती है, कोई कट लग जाए, कोई चोट लग जाए, स्किन पे चोट लगने के बाद उनका जो रीजनरेशन होता है, दोबारा चोट लगे स्किन के ऊपर, दोबारा जो स्किन आ जाती है, उस पर कौन से टिश्यूज़ बनते हैं? उस पर हमारे बनते हैं घनाकार उपकला, यानी क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यूज द्वारा उसके ऊपर रीजनरेशन होता है। मतलब जब चोट लग जाती है तो उसके बाद जो टिश्यू आ जाता है, रीजनरेशन होता है, तो उस पर किस तरह का टिश्यू आता है? घनाकार उपकला टिश्यू आता है, यानी क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू उसके ऊपर कवर कर लेता है। डायग्राम इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, समझ लीजिएगा कि चोट लग जाए तो उसके बाद एक क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू उसके बाद आ जाता है, ठीक है। बहुत गहरा में पूछते नहीं, जितना मोटा मोटा ही पूछ लेंगे आपसे बहुत। अब है कनेक्टिव टिश्यू, सबसे इंपॉर्टेंट यहीं पे है। एपिथेलियल टिश्यू का कोई क्वेश्चन अगर आता है तो सिर्फ ये क्वेश्चन आएगा कि एपिथेलियल टिश्यू का मतलब क्या होता है। इसका मतलब समझ लीजिए कवरिंग ऑफ द बॉडी, ठीक है। अगर मतलब और ज़्यादा कुछ नहीं पूछ, बहुत अगर पूछ लिया तो पूछ ली जाएंगे कलेक्ट ये जो एपिथेलियल टिश्यूज़ किससे बनते हैं, तो बता दीजिएगा कि सीधे कोलेजन प्रोटीन से बनते हैं। बस दो ही क्वेश्चन आएंगे, उससे उसके खिलाफ और कुछ नहीं आएगा। कनेक्टिव टिश्यू, संयोजित ऊतक, यहाँ से दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, मैं बताता हूँ कौन से बनते हैं। संयोजित टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यूज, पहले काम क्या करते हैं, नाम से जैसे आपको आप एहसास लगा कर पा रहे हो कि ये टिश्यू आपस में सब कनेक्ट करते हैं, सबको जोड़ के रखते हैं, ठीक है। ये सभी अंगों के मध्य पाए जाते हैं, अंगों के मध्य, ठीक है, दो हड्डियों के बीच में या हड्डी और मसल्स के बीच में, ये से कहते हैं, ठीक है। सभी अंगों के मध्य पाए जाते हैं। इन टिश्यूज़ का प्रमुख कार्य अंगों का सहारा देना है, ठीक है। ये अंगों को बांध के रखते हैं, कनेक्ट करके रखते हैं। शरीर में ये टिश्यू सबसे अधिक लगभग थर्टी परसेंट होते हैं। क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि सबसे ज़्यादा टिश्यूज़ कौन से हमारे बॉडी में है, तो वह कनेक्टिव टिश्यूज़। भाई हड्डी से हड्डी जोड़ी गई है, हम मसल से हड्डी जोड़ दी गई है, ठीक है, तो ये कौन से टिश्यू करते हैं? कनेक्टिव टिश्यूज ही इसका सारा काम करते हैं। अब जैसे कि बॉडी के एग्जाम्पल है, ये हाथ है हमारा, ठीक है। अब यहाँ पे जो मसल्स है उसका हम मस्कुलर टिश्यूज़ कहते हैं। बॉडी के ऊपर जैसे मैंने बताया था कवरिंग होती है तो उसको कहते हैं एपिथेलियल टिश्यूज़ कहते हैं, ठीक है। जो नर्व्स हैं उसके अंदर नर्वस टिश्यूज उसके अंदर होते हैं, ठीक है। अब यदि यहाँ पर ये मसल और बॉडी को जोड़ दिया गया है तो उसे कहते हैं कनेक्टिव टिश्यूज़, ठीक है, लो कनेक्टिव टिश्यूज़। उसके बाद बोन है, कार्टिलेज हम आगे पढ़ेंगे, एक ब्लड है, ठीक है। तो मेन काम कनेक्टिव टिश्यूज़ का होता है कि दो बॉडी चीज़ों को जोड़ देना आपस में। अब <clears throat> थोड़ा सा इसको और पढ़ते हैं।
संयोजक ऊतक कनेक्टिव टिश्यूज में श्वेत कोलेजन, व्हाइट कोलेजन या पीले लचीले तंतु होते हैं जो इसे कड़ापन या लचीले होने में सहायक करते हैं। देखिए कनेक्टिव टिश्यूज में दो खासियत होती है, एक तो बहुत ही हार्ड होते हैं, कड़े होते हैं, और दूसरे बहुत ही फ्लेक्सिबल यानी लचीले होते हैं। तभी तो हमारी बॉडी मूव कर सकती है ना, और मूव करती है तो इतनी कमज़ोर भी नहीं कि थोड़ा धक्का लगा और टूट जाए, ठीक है। तो जो इस चीज़ को मतलब सपोर्ट करते हैं, स्ट्रॉन्ग स्ट्रेंथ देते हैं, तो कड़ापन भी है और लचीले भी हैं, जैसे फ्लेक्सिबिलिटी भी है, जिसके कारण हम मूव कर पाते हैं। तो वो संयोजित कनेक्टिव टिश्यूज़ में वाइट कोलेजन जो है, एक वाइट कोलेजन होते हैं और एक येलो कोलेजन भी होता है, नीचे पढ़ेंगे, जो वो दोनों मिलकर इनको कड़ापन और लचीलापन देने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब कल इसमें कनेक्टिव टिश्यूज़ भी थोड़े से अलग, कई तरह के कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं, उसको हम पढ़ते हैं और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से इंपॉर्टेंट है वो समझने की कोशिश करेंगे। अंतरालीय संयोजित ऊतक, एरोयल कनेक्टिव टिश्यूज़, यह पूरे शरीर में सबसे अधिक फैला होता है। स्किन और उपकलों यानी एपिथेलियल के नीचे, स्किन के नीचे मसल्स के बीच में ये पाया जाता है। मसल्स के बीच में, मतलब हमारी जो स्किन है उसके थोड़ा नीचे जब आता है मसल्स, वहाँ पर हम एरियल कनेक्टिव टिश्यूज़ पाते हैं। इनका जेली मैट्रिक्स पारदर्शी और चिपचिपा होता है, ये मैट्रिक्स है इनका, जिस तरह से उनके नेटवर्क तैयार किया हुआ उन्होंने आपस में, ठीक है। इनमें चपटी फाइब्रोसाइट्स तथा फाइब्रोब्लास्ट पाई जाती हैं। ये जो इसके अंदर जो <clears throat> फाइबर्स होते हैं इनको फाइबर ब्लास्ट या फाइब्रोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। <clears throat> इसके अंदर एक चीज़ और पाई जाती है, उसको कहते हैं माइक्रोफाज। माइक्रोफाज क्या है? हानिकारक, निरर्थक एवं डेड सेल्स को भक्षण करती है। फैज का मतलब क्या होता है? खा जाना। दो माइक्रो माइक्रोफेज क्या होता है? जितने भी हानिकारक सेल जो मर सेल्स मर गए हैं तो उनको ये खा के बॉडी को या टिश्यूज़ को तंदुरुस्त रखती है। तो माइक्रोफेज का एक काम है। मास्ट कोशिका या मस्ट सेल, इसमें ये इंपॉर्टेंट है। एग्जाम पूरे इस पैराग्राफ में सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ है कि मस्ट कोशिका यानी मस्ट सेल क्या है। इसमें हिस्टामाइन, हेपरिन, सेरोटोनिन निकलते हैं। ये एलर्जी, जलन और सूजन आदि प्रतिक्रिया में भाग लेते हैं। एलर्जी क्या है? एलर्जी जस्ट, जस्ट हमारा रेजिस्टेंस है बॉडी का। मान लो कोई एक बैक्टीरिया या फॉरेन बॉडी, जैसे इंग्लिश में कहते हैं फॉरेन बॉडी, मतलब कोई बाहर की चीज़ है जो हमारे शरीर पर आ जाती है और हमारे शरीर को लगता है कि इससे हमारा नुकसान हो सकता है, शरीर से नुकसान हो, इस, इस चीज़ से हमारे शरीर को नुकसान हो सकता है, तो शरीर जो है एक नेचुरल रिएक्शन देता है। आपको खुजली होना शुरू हो जाएगी और उसके खिलाफ वो लड़ता है, इसे हम कहते हैं एलर्जी, ठीक है। तो होता क्या है, एलर्जी या जलन या सूजन जो आती है, ये प्रतिक्रिया जो बॉडी करती है वो मस्ट सेल के द्वारा होती है। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत ध्यान सुनिएगा। मस्ट सेल के द्वारा होती है और ये जो मस्ट सेल होते हैं वो इसमें हिस्टामाइन, हेपरिन और सेरोटोनिन, ये तीनों चीज़ें निकालते हैं और ये रिएक्शन देते हैं एलर्जी में। मतलब जो बॉडी जो रिएक्शन देती है ना फॉरेन पार्टिकल को, जो बाहर का पार्टिकल हमारे शरीर पर अटैक कर रहा है और जो बॉडी उसको रेजिस्टेंस दे रही है, उसको उस अटैक को रोक रही है, उसके खिलाफ लड़ रही है, तो वो जो है मस्ट सेल इसमें हिस्टामाइन, हेपरिन और सेरोटिन निकालते हैं, जिससे कि ये चीज़ें हम प्रतिरोध कर पाते हैं। तो कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि एलर्जी में कौन सा चीज़ें, कौन से प्रोटीन इस्तेमाल होते हैं, तो हिस्टामाइन, हेपरिन, सेरोटिन होती हैं और इसको मस्ट सेल निकालते हैं। मस्ट सेल बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स का काम भी है डिफेंस करना, लिम्स, ठीक है, लिम्फ वाइट ब्लड सेल से बनते हैं असल में ये, ठीक है, इनका काम भी डिफेंस करना, ये प्रतिरक्षी डिफेंस का निर्माण करती है। लिम्फोसाइट्स का आ, इसका मतलब समझ लीजिएगा, बहुत एग्जाम्स में अगर कोई क्वेश्चन अगर आता भी है तो वो मस्ट सेल के से ज़्यादा पूछा जाएगा, और लिम्फोसाइट्स को थोड़ा बहुत मतलब पता होना चाहिए, अगर कोई क्वेश्चन पूछ ले तो आपको एटलीस्ट आप समझ सको क्या चीज़ है। तो जो क्वेश्चन बनेगा वो मस्ट सेल से आएगा, जिसमें हिस्टामाइन, हेपरिन और सेरोटिन के बारे में पूछा जाता है, और पूछा जाता है एलर्जी और जलन से कौन से प्रोटीन निकलता है, तो हिस्टामाइन, हेपरिन और सेरोटिन निकलते हैं। लिम्फोसाइट्स ये प्रतिरक्षी यानी डिफेंस का निर्माण करती हैं, ठीक है, हमारी बॉडी का जो डिफेंस है वो लिम्फोसाइट्स करती हैं। इंग्लिश में पढ़ते हैं, lymphocytes are one of the several different types of white blood cells. हमारा जो वाइट ब्लड सेल्स है उसी का एक टाइप है। Each type of white blood cell has a specific function and they work, they all work together to fight illness and disease. Lymphocytes इसमें वाइट ब्लड सेल से बने होते हैं, जिनका काम होता है कि हमारे बॉडी को सुरक्षा देना, ठीक है। मस्ट सेल समझ लीजिएगा, लिम्फोसाइट का मतलब समझ लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। श्वेत कोलेजन तंतुमय संयोजी ऊतक, white collagen fibrous connective tissues, इसमें जो है वो जो एग्जाम पॉइंट ऑफ थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहले मतलब समझते हैं, यह त्वचा की डर्मिस जो स्किन के नीचे आता है, स्किन के नीचे जो ऊपरी परत एपिडर्मिस, नीचे आती है डर्मिस, ठीक है। डर्मिस और अस्थियाँ यानी हड्डी यानी पे और पेशियाँ यानी मसल्स और तंत्रिका यानी नर्वस सिस्टम का आवरण बनाता है। It cover the skin of dermis, bones and muscle, एक कवर करता है, ठीक है। It covers the skin of dermis, bones, muscles and nervous system, ठीक है। ये मिलकर टेंडन यानी कंडराओं को बनाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। जो टेंडन है ना, इसका क्वेश्चन आता है आपके पास, कंडरा, कंडराओं इसे कहते हैं टेंडन्स, ठीक है। इन टेंडन्स का काम क्या होता है? कंडराओं इन टेंडन्स पेशी यानी मसल्स को अस्थि से जोड़ते हैं। बस यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर कोई क्वेश्चन इस पॉइंट से पूछा गया तो इसे यही पूछा जाएगा कि टेंडन यानी कंडरा का मतलब क्या है, करता क्या है। तो वो पूछा जाता है कि जो मसल्स, जो मसल होती है और उसको हड्डी से जो चीज़ जोड़ती है उसका काम होता है टेंडन। जो टें, जो टेंडन्स होते हैं पेशी यानी मसल्स को अस्थि यानी बोन से जोड़ता है, मसल्स को बोन से जोड़ता है टेंडन, ठीक है। ये देखिए, ये बॉडी, ये आपका हड्डी है और ये आपकी मसल है और जो ये टेंडन है इससे इन दोनों के बीच में कनेक्शन बन गया है। तो ये जो मसल्स और जो हड्डी को जोड़ने वाली चीज़ को टेंडन कहते हैं। क्वेश्चन का पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा बस आपसे, ठीक है। इंग्लिश में पढ़ लेते हैं, a flexible but inelastic cord of strong fibrous collagen tissues attaching a muscles to a bone. इसको याद कर लीजिएगा, कुछ और मत पढ़िएगा, बस इतना ही पढ़ लीजिएगा। जो टेंडन है ठीक है, इनका काम होता है मसल्स को बॉडी से जोड़, हड्डी से जोड़ के रखना। ठीक है, क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बस यही पूछा जाएगा। फिर है पीला इलास्टिक संयोजी ऊतक, yellow elastic connective tissue. Another important, सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे, वो है ये टिश्यू के समूह स्नायु यानी लिगामेंट्स का निर्माण करते हैं। जो येलो कनेक्टिव टिश्यूज हैं वो लिगामेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, लिगामेंट्स बनाते हैं। जो वाइट वाइट कनेक्टिव टिश्यूज क्या बनाते हैं? टेंडन। येलो क्या बनाता है? येलो कनेक्टिव टिश्यूज क्या बनाता है? लिगामेंट्स। फिर से समझते हैं एक बार, वाइट वाइट कनेक्टिव टिश्यूज क्या बनाता है? आपका टेंडन। वाइट कनेक्टिव टिश्यू आपका टेंडन बनाता है और येलो कनेक्टिव टिश्यू क्या बनाता है? आपका लिगामेंट। ठीक है, अब लिगामेंट का काम क्या है? लिगामेंट जिसको हिंदी में स्नायु कहा जाता है, अस्थि से अस्थि को जोड़ता है, बोन टू बोन कनेक्शन को जो जोड़ता है उसे लिगामेंट कहते हैं। फोटो में देखिए ये सब जो हड्डी से हड्डी को जोड़ रहा है, किसके कारण जोड़ रहा है? वो लिगामेंट्स। ठीक है, कभी हम स्पोर्ट्स खेलते हैं तो कभी या कभी टांग वांग टूट जाए तो लिगामेंट्स अगर फट जाते हैं तो बहुत दिक्कत हो जाती है। ठीक है, लिगामेंट्स फट जाते हैं तो बहुत दिक्कत होती है। Bundles of connective tissues that connect one bone to an adjacent bone. Question अगर पूछा गया तो यही पूछा जाएगा कि लिगामेंट्स करते क्या हैं? Ligaments bone to bone connection करते हैं। हजारों बार क्वेश्चन पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Ligaments bone to bone connect करता है, tendon muscles to bone connect करता है, मसल से बोन को कनेक्ट करता है, लिगामेंट्स बोन से बोन को कनेक्ट करता है, बस। और ज़्यादा कुछ और, और गहराई में गया तो जो टेंडन होता है वो white collagen white connective tissue से बनता है और जो लिगामेंट होता है वो येलो कनेक्टिव टिश्यू से बनता है। ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट है आपका लिगामेंट और टेंडन करते क्या काम है, ये इंपॉर्टेंट है, इतना समझ लीजिएगा। फिर है वर्णक संयोजी ऊतक यानी पिगमेंटेटेड कनेक्टिव टिश्यू। यह ऊतक टिश्यू त्वचा की डर्मिस यानी डर्मिस, नेत्र की आइरिस तथा कोराइड में पाया जाता है। इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा समझ लेते हैं बस। ये असल में कनेक्टिव टिश्यूज कहाँ कहाँ पाया जाता है, किस तरह के होते, कितने तरह के हैं, ये हम समझ रहे हैं। जो पिगमेंटेड कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं जनरली वो आपके त्वचा की जो डर्मिस है, सबसे ऊपर एपिडर्मिस होता है, बीच वाला डर्मिस होता है, वहाँ पाया जाता है। जो आंखें होती है उसका जो आइरिस होता है, ये आपका आइरिस है, यहाँ पाया जाएगा। ठीक है, जो आपका कोराइड है यहाँ पे आपका पाया जाएगा ये। ठीक है, अब जब ये आंखों के बारे में जब बाद में पढ़ेंगे, जब और डिटेल्स में जब ऑर्गन्स पढ़ेंगे तब हम ये लेंस और कॉर्निया और ये रेटिना सब के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट नहीं है ज़्यादा ये, इसको आगे बढ़ते हैं। अब आगे इंपॉर्टेंट जो अनदर टॉपिक क्वेश्चन जो आता ही आता है वो है वसामय ऊतक, एडिपोज टिश्यू। एडिपोज टिश्यू समझते हैं।
एडिपोज क्या होता है? इस त्वचा के नीचे पाया जाता है। ये टिश्यूज होते हैं, ये ये त्वचा के नीचे पाए जाते हैं। ऊँट में जो कुबड़ होता है, जो जो वेल की जो त्वचा के नीचे जो पाया जाता है, मतलब तो आपने ऊँट देखा है, ऊँट पे जो कुबड़ होता है वो एडिपोज टिश्यू का बना होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पचास बार क्वेश्चन पूछा गया है। ऊँट का जो कुबड़ होता है वो एडिपोज टिश्यू का बना होता है। जो वेल होती है, वेल की स्किन के नीचे ये एडिपोज टिश्यूज की ये लेयर से लेयर बनी होती है, तभी इतनी वो भारी भरकम मोटी हो जाती है। ठीक है, तो क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, ऊँट के कुबड़ पे जो बनता है वो एडिपोज टिश्यू से बनता है। त्वचा, वेल की त्वचा के नीचे जो टिश्यू पाए जाते हैं वो एडिपोज टिश्यू पाए जाते हैं। ये पूछे भी गए हैं कि वेल के नीचे कौन, वेल की स्किन के नीचे कौन से टिश्यूज होते हैं, तो वो एडिपोज टिश्यूज होते हैं। ऊँट का कुबड़ एडिपोज टिश्यू से पाया जाता है, यानी वसा में ऊतक हिंदी में कहते हैं इसको। काम क्या करते हैं ये वस, टिश्यू वसा यानी फैट, ठीक है, संग्रह यानी कलेक्ट के अतिरिक्त तापरोधी <clears throat> परत की तरह भी काम करते हैं। दो काम होते हैं, <clears throat> एक तो इनका फैट कलेक्शन करते हैं, मतलब जो वसा का एक संग्रह करते हैं। भाई जो कुबड़ होता है फैटी, तो उसके अंदर ना टिश्यू के अंदर क्या खूब सारा फैट है, बहुत सारा फैट है, ठीक है, तो वो फैट का मतलब संग्रह भी करते हैं। फैट से क्या होता है, आपको एनर्जी मिलती है। अगर ऊँट को कई दिनों तक खाना नहीं मिले, पानी नहीं मिले, तो वो जो अपनी कुबड़ है उससे वो अपनी एनर्जी ले लेता है। तो जो ये टिश्यूज होते हैं ये आपको फैट संग्रह करते हैं, यानी कि वसा संग्रह करते हैं, फैट का कलेक्शन करते हैं। और दूसरा बात है ये हीट रेजिस्टेंस लेयर बनाते हैं। हीट रेजिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। ऊँट रेगिस्तान में काम क्यों कर लेता है? क्योंकि एडिपोज टिश्यू इसके कुबड़ पे होते हैं। ये क्या करता है कि तापरोधी परत की तरह काम करता है। हीट रेजिस्टेंस लेयर है, गर्मी उसके आर पर जा नहीं पाती है, जिससे कि उसका शरीर ठंडा रहता है। इंपॉर्टेंट है। काम क्या करते, टिश्यू का काम क्या है? वसा संग्रह करना, फैट कलेक्शन करना, और दूसरा क्या है, हीट रेजिस्टेंस लेयर यानी तापरोधी परत की तरह काम करना। ठीक है, ऊँट के कुबड़ और वेल की त्वचा के नीचे ही पाया जाता है। शरीर की गर्मी को बाहर जाने से रोकता है या अंगों को अधिक दबाव, खिंचाव और धक्के से बचाता है। इंपॉर्टेंट है, समझ लीजिएगा। कहीं पूछा गया तो जो <clears throat> त्वचा के, ऊँट के कुबड़ के नीचे कौन सी त्वचा टिश्यू पाया जाता है, तो एडिपोज पाया जाता है। बहुत बार पूछा गया है। अब इसमें भी है एक थोड़ा सा फैक्चुअल क्वेश्चन है कि भूरी वसा यानी ब्राउन फैट को सामान्य वसा से अधिक एनर्जी हो, होती है। आ, कभी पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा एनर्जी किस चीज़, किस टाइप के फैट से मिलती है, वसा से मिलती है, तो वो है भूरी यानी ब्राउन फैट, भूरी वसा। फिर आ गया जालमय संयोजी ऊतक, रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यू। ठीक है, इसे लसिका लिम्फ, लसिका मीन्स लिम्फ, पढ़ा था ना, लिम्फोसाइट्स, लिम्फ डिफेंस का काम करता है, याद रखिएगा। Lymph is a clear, is a clear to white fluid made of white blood cells, ठीक है, specially lymphocytes, the cells that attack bacteria in the blood. इसको तो मतलब हो गया लिम्फ का मतलब, ठीक है। इसे लसिका या लिम्फो लिम्फॉइड टिश्यू भी कहते हैं। किसे? जलमय संयोजी ऊतक यानी रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यूज को। अब एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट ये पढ़ते हैं। यह टिश्यू स्प्लीन, पील्हा, एन या, या थाइमस या टॉन्सिल या अस्थि मंजा आदि में पाया जाता है। कोई पूछा रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यूज कहाँ पाए जाते हैं, मैच द फॉलोइंग आ जाए आपके पास, तो रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यूज आपके पास स्प्लीन, थाइमस, टॉन्सिल और आपका बोन मैरो ये पाया जाता है। थोड़ा सा फोटो देख लेते हैं, ये देखिए, ये आपका थाइमस है, ये आपका लिम्स है, ये आपका स्प्लीन है, ठीक है, ये आपका बोन मैरो है, ठीक है। थाइमस, स्प्लीन, बोन मैरो यहाँ पे पाया जाता है। टॉन्सिल आपके यहाँ पे गले के पास होते हैं टॉन्सिल्स आपके, ठीक है। यहाँ पे ये पाया जाता है कौन सा, रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यूज, ठीक है। अब स्प्लीन क्या करता है, स्प्लीन आपने फोटो देख ली स्प्लीन की आपने, स्प्लीन क्या करता है, ए एन एब्डोमिनल ऑर्गन, या एब्डोमिनल, एब्डोमिनल मतलब पेट, abdominal organ involve in production and removal, removal of blood cells, dead blood cells in fact कहे जाएँगे। Graveyard of dead blood cells को बोला जाता है स्प्लीन। अभी मैं लिखना भूल गया, मैं आगे पढ़ाऊंगा अभी इसको। क्वेश्चन आता है graveyard of dead blood cells किसे कहा जाता है, तो कहा जाता है स्प्लीन। यहाँ पे आके सारे जो मरे हुए डेड ब्लड सेल्स वो खत्म हो जाते हैं यहाँ पे, ठीक है। स्प्लीन का काम यही होता है, an, an abdominal organ involve in the production, यहाँ से बनता भी है, and removal of blood cells, ठीक है। थाइमस आपने यहाँ देख लिया, टॉन्सिल आपके गले के पास होता है, अस्थि मज्जा नहीं बोन, बोन मैरो, हमारी हड्डियों के अंदर जो, जो होता है उसे बोन मैरो कहते हैं। यह शरीर में हानिकारक बैक्टीरिया, मृत कोशिका यानी डेड सेल, अन्य हानिकारक पदार्थों का भक्षण करके उन्हें खत्म कर देता है, ठीक है। ये भी डिफेंस काम करता है, रेटिकुलर कनेक्टिव टिश्यूज का काम यही होता है, डिफेंस करना होता है। अब आके आप बोन, हड्डी के बारे में पढ़ते हैं। यह अनेक अस्थि कोशिकाओं यानी ऑस्टियोसाइट से मिलकर बनता है, ठीक है। हड्डी, हमारी जो नॉर्मल हड्डी होती है, यह अनेक अस्थि कोशिका यानी ऑस्टियोसाइट से मिलकर बनता है। इसका मैट्रिक अपारदर्शी, जो, जो नेटवर्क तैयार करते हैं ना ये लोग, सब मिलके फाइबर लोग, ओपेक होता है, मतलब इसके हम बाहर देख नहीं पाते हैं ढंग से। ओपेक ओसीन प्रोटीन से बनता है। कभी पूछ लेते हैं कि बोन कौन सी प्रोटीन से बनता है, तो बनता है ओसीन प्रोटीन। बहुत इंपॉर्टेंट है ओसीन प्रोटीन। हमारी हड्डियां जो हैं जिसका जो, जो मैट्रिक्स बनता है वो ओसीन प्रोटीन से बनता है। इसमें मुख्यतः, अनदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें मुख्यतः कैल्शियम और मैग्नीशियम के फॉस्फेट सॉल्ट पाए जाते हैं। कैल्शियम फॉस्फेट, मैग्नीशियम फॉस्फेट के जो सॉल्ट हैं वो हड्डी में पाया जाता है। जैसे पूछा भी था हड्डी में क्या मिलता है, तो हड्डी में कैल्शियम होता है, मैग्नीशियम होता है, उसके ये फॉस्फेटिक लवण जो सॉल्ट है पाए जाते हैं। इसके कारण ही अस्थि इतनी मजबूत होती है, हड्डियां मजबूत होती हैं। किस कारण? कैल्शियम और मैग्नीशियम के फॉस्फेटिक सेल सॉल्ट के कारण, ठीक है। कैल्शियम और तथा मैग्नीशियम के फॉस्फेट सॉल्ट के कारण इसे हड्डियाँ पाई जाती हैं, इसके कारण ही अस्थि इतनी मजबूत होती है। चलिए अब थोड़ा सा और टेक्निकल करते हैं। हड्डी तो हमने पढ़ ली, एक चीज़ आती है हेवर्सियन कैनाल नलिकाएं, हेवर्सियन नलिकाएं ये क्या होता है? अब ये देख रहे हैं हड्डी, थोड़ा सा फोटो दिखा देता हूँ, उसके बाद समझ में आएगा आपको। ये आपकी हड्डी है, ठीक है, ये हड्डी है, ये हड्डी की लंबाई के पैरेलल, जैसे हमारी हड्डी होती है उसके पैरेलल पैरेलल एक ट्यूब होता है, ये ये है हेवर्सियन कैनाल, ठीक है, कैनाल बिल्कुल पैर हड्डी के पैरेलल पैरेलल होती है, कोई छोटी ट्यूब, छोटी ट्यूब है, ट्यूब होती है, ठीक है, और कोई भी छोटी ट्यूब जो हड्डी में नेटवर्क बनाता है और इसके माध्यम से रक्त वाहिका और नसें यात्रा करती हैं। Any of the minute tubes which form a network in the bone and contain blood vessels and nerves to travel through. हड्डियों में छोटे छोटे कैनाल्स होते हैं जो हड्डी के पैरेलल पैरेलल कैनाल्स होते हैं, ये उन्हें हम कहते हैं हार्वेशन ट्यूब, ठीक है। ये इसमें छेद होता है, इसके अंदर आपके जो आपके जो ब्लड वेसल्स हैं या नर्वस जो जो नसें हैं, नर्व्स हैं, वो आपके यहाँ पे यात्रा करती हैं, ठीक है। ये पैरेलल होते हैं हड्डी के, तो ये देखिए देखिए पैरेलल होते हैं हड्डी के और इसमें <clears throat> ब्लड वेसल और नर्व्स ट्रेवल करती हैं। कभी पूछ लिया जाता है कि हार्वेसल सेल क्या है, तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। अब आता है एक और आता है वॉल्कमैन कैनाल। वॉल्कमैन कैनाल ये है, देखिए यहाँ पे दिया वॉल्कमैन कैनाल, पढ़ते भी वॉल्कमैन। अब देखिए हर थोड़ा नहीं चला गया, देखिए हार्वेशन ट्यूब यहाँ पे है, इसका ये थ्री डी फोटो यहाँ पर है, ठीक है। इसमें से आपका ब्लड वेसल्स और वो निकलता है, ब्लड वेसल्स और नर्व्स निकलती हैं, ठीक है, पैरेलल है हड्डी के। एक कॉन्सेप्ट। दूसरा कॉन्सेप्ट क्या है, वॉकमैन्स कैनाल। वॉकमैन्स कैनाल क्या है, ये जनरली हार्वेशन कैनाल के परपेंडिकुलर होता है और ये हार्वेशन कैनाल का, का नेटवर्क तैयार करता है, ठीक है। वॉकमैन नलियाँ। Any of the small channels in bone that transmit blood vessels from the from the periosteum into the bones and that lie perpendicular to to and communicate with the Haversian canal. ये बस हार्वेशन कैनाल का परपेंडिकुलर होता है और इनको आपस में कनेक्ट कर देता है। कौन? Volkmann's canal. Volkmann canal. Haversian canal के बारे में पढ़ लिया कि ये पैरेलल होते हैं हड्डियों के और इनके अंदर नसें और ब्लड वेसल्स हमारा चलता है। दोनों चीज़ों को पढ़ लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इसकी फ़ोटो ये है हार्वेशन कैनाल, ये आपका पैरेलल हड्डी के और वॉकमैन कैनाल आपस में कनेक्शन दे रहा है इसको, ठीक है, इसी कनेक्शन देख रहा है। क्वेश्चन हार्वेशन कैनाल के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है कि इसमें कौन सी हड्डी में होती है कैनाल होती है जिसमें ब्लड वेसल्स और नर्व सिस्टम निकलते हैं, तो वो है आपका हार्वेशन कैनाल। दोस्तों ये पूरा हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया है आपका टिश्यूज़ वाला, इंपॉर्टेंट है। तीन चार क्वेश्चन आपके बनेंगे, फिर से रिपीट कर देता हूँ फटाफट में, कहाँ कहाँ से इंपॉर्टेंट आपको फिर से रिपीट करना है। आप पढ़ेंगे यहाँ पे सिलोम और स्प्लेंशिक कैविटी के बारे में पढ़ेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हम पढ़ेंगे बीचेट के बारे में पढ़ लेंगे हम, ठीक है। हिस्टोलॉजी के बारे में पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिर एपिथ-, एपिथेलियल टिश्यू क्या होता है, कवरिंग होती है, इसको पढ़ लीजिए आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। किससे बनते हैं, कोलेजन प्रोटीन से बनते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आपका क्यूबॉइडल एपिथेलियल जो होता है, चोट लग जाने के बाद जो उसके बाद रीजनरेशन करता है वो क्यूबॉइडल एपिथेलियल करता है, टिश्यू करता है। कनेक्टिव टिश्यू बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तीस परसेंट मिलता है। कनेक्टिव टिश्यू क्या करता है, <clears throat> जैसे यहाँ पर पढ़ लेंगे हम कि मस्ट सेल के बारे में पढ़ लेंगे, जो एलर्जी होती है उसमें मस्ट सेल हिस्टामाइन, हेपरिन और सेरोटिन निकालता है, ठीक है, ये पढ़ लेंगे। लिम्फोसाइट के बारे में पढ़ लेंगे, वो डिफेंस करता है, ठीक है, ठीक है। टेंडन के बारे में पढ़ लेंगे, जो जो मसल्स को हड्डी से जोड़ता है। फिर हम लिगामेंट्स को जोड़ लेंगे, बता पढ़ लेंगे, जो हड्डी को हड्डी से जोड़ता है, ठीक है। फिर हम यहाँ पे आपको एडिपोज टिश्यू के बारे में पढ़ लेंगे, जो ऊँट की कुबाड़ और वेल के नीचे, वेल की स्किन के नीचे होता है, ठीक है, ये पढ़ लेंगे। और आपका स्प्लीन पढ़ लेंगे, जो ग्रेवयार्ड और dead dead blood cell होता है वो पढ़ लेंगे, इनके बारे में स्प्लीन पूछा जाता है किसे कहते हैं, पढ़ लेंगे इसे हम, ठीक है। और नीचे फिर आपका किस प्रोटीन से हड्डियाँ बनती हैं, ओसिन प्रोटीन से हड्डियाँ बनती हैं, ये पढ़ लेंगे। कैल्शियम और मैग्नीशियम के फॉस्फेट सॉल्ट इसमें मिलते हैं, ये पढ़ लेंगे। हाइब्रेशन नलिकाएँ क्या होती हैं ये पढ़ लेंगे, पैरेलल होती हैं हड्डी के, उसमें आपका रक्त वाहिका और नसें यात्रा करती हैं, ठीक है। और आपका वॉकमैन कैनाल होता है जो उसके परपेंडिकुलर होता है हाइब्रेशन कैनाल के, और उसको नेटवर्क तैयार करता है। तो ये चीज़ हम पढ़ लेंगे, समझ लेंगे इसको। और यही इन्हीं में से जो मैंने आपको बताया है लास्ट में, इन्हीं में से क्वेश्चन पक्का फंसेगा इस टॉपिक से अगर आया तो, ठीक है। और कुछ बहुत ज़्यादा गहराई में नहीं जाएंगे। बाकी आ, कुछ अगर प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और अगर किसी कोर्स ज्वाइन करना हो तो हमें इस eight three one seven zero four zero one five two पर हमें कॉल करके इस कोर्स की जानकारी ले सकता है। धन्यवाद दोस्तों।